Hello students, welcome to Magnet Brains Hindi medium. मेरा नाम है अवनीश त्रिपाठी। तो कक्षा बारह अर्थशास्त्र, जिसमें हम व्यष्टि अर्थशास्त्र या Micro Economics देख रहे हैं, इसका चैप्टर नंबर तीन उत्पादन तथा लागत, और आज हम इसका एक बेहद खास टॉपिक अल्पकालीन लागत, यानी कि शॉर्ट टर्म जो कॉस्ट होती हैं, जिसमें खास करके सारी लागतें आ जाती हैं, कुल स्थिर लागत से लेके सीमांत लागत तक की सारी चर्चा होती है, इसकी बात आज हम करेंगे। यानी कौन कौन से लागतें हैं जो अल्पकालीन समय में लागत लगती हैं, उनके वक्र कैसे होते हैं और आपसी संबंध क्या है, इनकी चर्चा करेंगे। पर इससे पहले कि ये खास टॉपिक मैं डिस्कस करूं, एक बात का ध्यान रखिएगा कि magnet brains Hindi medium एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जहां पर आप घर बैठे कक्षा सात से बारह तक की सारी शिक्षा बिल्कुल निःशुल्क पा रहे हैं। आपको यहां एक या दो चैप्टर्स पढ़ने के बाद कोई पेड सब्सक्रिप्शन नहीं लेना है। आप यहां पर बिल्कुल UP board, Bihar board, Madhya Pradesh board की पूरी शिक्षा हिंदी माध्यम में निःशुल्क रूप से अर्जित कर सकते हैं और आज आपको इसके लिए कोई भी कूपन कोड या डिस्काउंट कोड की जरूरत नहीं पड़ेगी। इसी खास जानकारी के साथ स्टार्ट करते हैं ये खास सेशन और समझते हैं कि अल्पकालीन लागतें कौन-कौन सी हैं, शॉर्ट टर्म कॉस्ट कौन-कौन से हैं और ये कैसे कैसे इंप्लीमेंट होते हैं। अब देखिए, हमने ये चर्चा की थी कि हम उत्पादन के साधनों का प्रयोग करके उत्पादन करते हैं। उत्पादन के साधन दीर्घकाल में भी लगते हैं, अल्पकाल में भी लगते हैं। उत्पादन के साधन जो हो वो भी परिवर्तनशील है और स्थिर है, और इन उत्पादन के साधनों पर जो भी पैसा व्यय किया जाता है ये क्या होता है? लागत होता है। लागत की अवधारणा कुल मिलाकर यहां से बनती है। अब जब उत्पादन के साधनों पर पैसा खर्च करके करने को लागत कहा जाता है तो वो होते कितने तरीके के हैं, कौन कौन सी लागतें हैं जो अल्पकाल में काम आती हैं। पहली बात तो हमको यह पता है कि जो उत्पादन है वो समयावधि पर निर्भर कर रहा है, ठीक है, समयावधि पर निर्भर कर रहा है, टाइम पीरियड पर। अब इस समयावधि में भी आपको पता है कि एक अल्पकाल है और एक दीर्घकाल है, ठीक, एक अल्पकाल है और एक क्या है, दीर्घकाल है। अब इस अल्पकाल में, इस शॉर्ट रन में होता क्या है, इस अल्पकाल में दो तरह के साधन होते हैं, एक, एक स्थिर साधन और एक परिवर्तनशील साधन। एक स्थिर साधन और एक परिवर्तनशील साधन, दो तरह के साधन होते हैं। जो स्थिर साधन होते हैं, इसका मतलब यह कि आप एक ऐसे समयावधि में हैं जब आप सारे उत्पादन के साधनों को बदल नहीं सकते, तो इस पर लगती है स्थिर लागत। यानी जैसे मान लीजिए भूमि है जो बदल नहीं सकती, इस पर जो लागत लगेगी वो स्थिर लागत लगती है, जिसे हम कहते हैं फिक्स कॉस्ट।
यह है परिवर्तनशील साधन और इस पर लगती है परिवर्तनशील लागत, इस पर लगती है परिवर्तनशील लागत, जिसको कहा जाता है वेरिएबल कॉस्ट, वेरिएबल कॉस्ट। ठीक, स्थिर लागत फिक्स कॉस्ट, परिवर्तनशील लागत वेरिएबल कॉस्ट, दो तरह की कॉस्ट आपको समझ में आ गई, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। अच्छा, अब इसी फिक्स कॉस्ट और वेरिएबल कॉस्ट को मिलाकर हम बनाते हैं टोटल कॉस्ट। इन दोनों को मिलाकर हम बनाते हैं टोटल कॉस्ट। फिर इनके औसत भी निकाले जाते हैं, ये क्या-क्या चीजें होंगी इनको देखेंगे, लेकिन इतना ध्यान दे लीजिएगा कि जो अल्पकाल लागतें होती हैं वो दो तरह की होती है, स्थिर लागत और परिवर्तनशील लागत। जबकि जो दीर्घकाल है वहां केवल और केवल परिवर्तनशील लागत होती है, वहां कोई स्थिर लागत नहीं होती है, क्योंकि वहां कोई स्थिर साधन होते ही नहीं है, सारे के सारे साधन यहां बदले जा सकते हैं। तो इसी को आधार बनाकर अब हम आज का सेशन का चर्चा करेंगे। मैंने लागत की अवधारणा तो आपको ऑलरेडी समझाई हुई है। अब देखिए, अल्पकाल वह अवधि है जिसमें एक फर्म केवल परिवर्तनशील साधनों की सहायता से ही उत्पादन की मात्रा में परिवर्तन कर सकती है। यह बात ठीक है। अल्पकाल में एक मजबूरी यह होती है कि आपके पास केवल वेरिएबल फैक्टर्स होते हैं और उन्हीं को बढ़ा घटा के आप उत्पादन बढ़ा घटा सकते हैं। अल्पकाल में समय इतना कम होता है कि फर्म के स्थिर प्लांट की क्षमता या आकार में परिवर्तन करना संभव नहीं है। ठीक बात है, यानी जो फर्म है उसकी जो फिक्स कैपेसिटी है उसको आप नहीं बदल सकते। मान लीजिए किसी फर्म में, मैंने कई बार चर्चा की है, किसी फर्म में अगर मान लीजिए वहां पर भूमि है या प्लांट है, मशीनरी है, अब उसको दो महीने, एक महीने, डेढ़ महीने में आप नहीं बदल सकते। तो आप लेबर को बदलेंगे, थोड़ा पूंजी को बढ़ाएंगे घटाएंगे, लेकिन श्रम को, उसको फिक्स साधनों को नहीं बदल सकते। तो परिवर्तनशील साधन में कच्चा माल हो गया, अर्धनिर्मित माल हो गया, श्रमिक हो गए, शक्ति के साधन हो गए, ये साज सज्जा वाली चीजें हो गई, ये सारी चीजें क्या होती हैं, सॉरी ये शक्ति के साधन हो गए, ये क्या है, परिवर्तनशील साधन है। लेकिन भूमि हो गया, भवन हो गई, मशीन हो गई, इसको आप तुरंत नहीं बदल सकते, वो स्थिर साधन है। तो एक चीज तो तय है कि जो अल्पकाल है वो दोनों तरह के उत्पादन के साधनों को साथ लेकर चलता है और उसमें एक साधन एकदम फिक्स रहेगा और दूसरा परिवर्तनशील वाला वो थोड़ा बढ़ाता घटाता रहेगा और उत्पादन को भी बढ़ाता घटाता रहेगा। ये बहुत क्लियर कट डिटेल चीज दिखाई पड़ती है। तो अल्पकाल में उत्पादन की मात्रा में वृद्धि करने के लिए कुछ लागतें स्थिर रहती हैं और कुछ परिवर्तनशील होती हैं। तो लागत का अध्ययन हम लिखित शीर्षकों से कर सकते हैं। एक इसमें पाया जाता है कुल स्थिर लागत, एक इसमें पाया जाता है कुल परिवर्तनशील लागत, और दोनों को मिलाकर बनाया जाता है कुल लागत। तो आपको कैसे लेकर चलना है, यहां पर अल्पकाल में, ठीक है, आप इसको ऐसे अपने साथ बना सकते हैं नोट्स में।
अल्पकाल लागत, ठीक, इसमें आपको दो तरह की लागतें मिलेंगी। एक स्थिर लागत, जल्दी बताइए स्थिर लागत किस पर लगेगी? सर्व स्थिर साधनों पर, बिल्कुल ठीक बात। एक स्थिर लागत, एक इसमें लगेगी क्या? परिवर्तनशील लागत, परिवर्तनशील लागत, ठीक है। इसको बोलेंगे फिक्स कॉस्ट, इसको बोलेंगे वेरिएबल कॉस्ट, और दोनों को मिला के बोलेंगे टोटल कॉस्ट, यानी कुल लागत, कुल लागत, ठीक। तो स्थिर लागत, परिवर्तनशील लागत, दोनों को मिला के कुल लागत। क्लियर है? ये अल्पकाल की बात हो गई। अब इसमें और कई लागतें होंगी, तीनों के औसत निकाल लिए जाते हैं और साथ में सीमांत भी जुड़ता है, लेकिन मुख्य रूप से ये तीन लागतें हैं। तो अल्पकाल में कुछ साधन, कुछ साधन स्थिर हैं तो स्थिर लागत, कुछ साधन परिवर्तनशील है तो परिवर्तनशील लागत। उसके बाद कौन सी लागत आती है? औसत कुल लागत। तो अब मान लीजिए जब आपके सामने ये टोटल कॉस्ट है तो इसका एक औसत निकाला जाता है, औसत, औसत कुल लागत, जिसको आप बोलते हैं अंग्रेजी में एवरेज कॉस्ट, ठीक। एक ये भी कॉस्ट जुड़ती है, मतलब पर यूनिट कितना औसत निकल रहा है। अभी मैं समझाऊंगा कैसे निकाला जाता है। इसी तरह इस फिक्स कॉस्ट का भी औसत निकाला जाता है, औसत स्थिर लागत, ठीक बात, औसत स्थिर लागत जिसको आप बोलते हैं average fix cost, average fix cost. इसी तरह इस परिवर्तनशील लागत का भी औसत निकाला जाता है, तो क्या हो जाता है? औसत, औसत परिवर्तनशील लागत। देखते चलिए कौन कौन से साधन है, कौन कौन से लागत है, आपको रटना नहीं पड़ेगा, ठीक। और इसको आप बोलते हैं टोटल वेरिएबल कॉस्ट, जिसको टीवीसी कहा जाता है, ठीक बात। तो सबका शॉर्ट फॉर्म भी है, उसको जरूर ले लीजिएगा। इसको बोलते हैं फिक्स कॉस्ट यानी टोटल फिक्स कॉस्ट टीएफसी। ये हो गया टोटल वेरिएबल कॉस्ट, ये हो गया, सॉरी ये औसत वेरिएबल है ना, तो एवरेज वेरिएबल कॉस्ट, ठीक। ये हो गया एवरेज कॉस्ट एसी, ये हो गया टोटल कॉस्ट टीसी, और ये हो गया एवरेज फिक्स कॉस्ट यानी एएफसी। सात तरीके की कुल लागतें हैं, एक दो तीन चार पांच छह, और एक और इसमें जुड़ता है सातवां, जिसको बोलते हैं एमसी यानी कि मार्जिनल कॉस्ट, मार्जिनल कॉस्ट, जिसको हिंदी में कहते हैं सीमांत लागत। ठीक, आप कहेंगे सर ये कई लागतें हो गई, समझ में नहीं आ रहा है। समझाता हूं और डिटेल में समझाता हूं। स्थिर लागत, परिवर्तनशील लागत, दोनों को मिला के कुल लागत, फिर ये तीनों का औसत, औसत स्थिर लागत, औसत परिवर्तनशील लागत, औसत लागत या औसत कुल लागत कह लीजिए, औसत स्थिर लागत और फिर लास्ट में सीमांत लागत। ये सात तरह की लागतें होती हैं। अभी मैं टेबल के थ्रू और अच्छे से आपको समझाऊंगा। कम से कम इस सात लागतों का आप नाम नोट कर लीजिए। पहला जल्दी बोलिए, सबसे होगा टोटल फिक्स कॉस्ट यानी स्थिर वाला, दूसरा टोटल वेरिएबल कॉस्ट यानी कुल परिवर्तनशील लागत, दोनों को मिला के टोटल कॉस्ट यानी कुल लागत, उसके बाद तीनों का औसत एवरेज फिक्स कॉस्ट, पांचवा एवरेज वेरिएबल कॉस्ट, छठा एवरेज कॉस्ट यानी या एवरेज टोटल कॉस्ट, और सातवां मार्जिनल कॉस्ट। हिंदी में अगर बात करें तो इसको बोलते हैं कुल स्थिर लागत। फिर से लिख रहा हूं, ध्यान से समझ लीजिए, कुल स्थिर लागत, ठीक, इसको बोलेंगे कुल परिवर्तनशील लागत, नोट कर लीजिए, कुल परिवर्तनशील लागत, इसको बोलेंगे कुल लागत। कुल लागत कैसे निकलती है? वन प्लस टू, ठीक, ये वन और टू को जोड़ देंगे तो निकल जाएगी। उसके बाद औसत स्थिर लागत, औसत स्थिर लागत यानी एवरेज फिक्स कॉस्ट, औसत परिवर्तनशील लागत, औसत परिवर्तनशील लागत, उसके बाद औसत लागत, औसत लागत, उसके बाद सीमांत लागत, सीमांत लागत। ये सात तरह की लागतें हैं अल्पकाल में। अब एक एक करके थोड़ी इनकी हम बात करेंगे, लास्ट में हो जाएगा सीमांत लागत। अब ये आपके सामने एक टेबल है, देख लीजिए। इस टेबल में क्या कहानी है। अब ये यूनिट ऑफ आउटपुट है, ठीक है, यहां से आउटपुट निकल रहा है, लेबर भी निकल रहे हैं, लेबर भी इसी तरह लगते चले जाएंगे। ये टोटल फिक्स कॉस्ट है, जीरो है, सॉरी 200 है। ये टोटल वेरिएबल कॉस्ट है। जब जीरो आउटपुट होता है तो आप कोई लेबर, कोई कच्चा माल कुछ नहीं लगा रहे होते हैं, सब कुछ बिल्कुल जीरो होता है, तो आपकी total cost total fix cost के बराबर आ जाएगी।
क्या माजरा है मतलब? देखिए, कुल स्थिर लागत, कुल परिवर्तनशील लागत दोनों को जोड़ के कुल लागत निकाली जाती है, पर यहां पर ये जीरो है क्योंकि जब जीरो आउटपुट होगा तो प्लांट मशीनरी का जो किराया होगा, चाहे भूमि का जो किराया होगा, जो फिक्स किराए होंगे या जो परमानेंट इंप्लॉय होंगे उनकी सैलरी होगी, वो तो देना ही पड़ेगा, चाहे आप जीरो प्रोडक्शन करें चाहे एक हजार प्रोडक्शन करें, तो स्थिर लागत तो लगेगी, तो वही आपकी कुल लागत हो जाएगी। ठीक, इसी तरह आप देखिए हर आउटपुट पे स्थिर लागत बिल्कुल स्थिर है, जैसे जैसे परिवर्तनशील लागत बढ़ रही है टोटल कॉस्ट बढ़ती चली जा रही है, परिवर्तनशील लागत बढ़ रही है वही कुल लागत हो रही है। फिर क्या हो रहा है, इसी कुल लागत को यूनिट से डिवाइड करके एवरेज कॉस्ट यानी कि औसत लागत निकाला जा रहा है। इसी कुल स्थिर लागत को यूनिट से डिवाइड करके औसत स्थिर लागत निकाला जा रहा है और कुल वेरिएबल कॉस्ट को यूनिट से डिवाइड करके औसत वेरिएबल कॉस्ट या औसत परिवर्तनशील लागत निकाला जा रहा है। अब सीमांत लागत कैसे निकाली जाती है, तो सीमांत लागत निकालने के लिए कुल लागत के बीच का जो गैप होता है 250 में से 200, तो यहां पर आ जाएगा 50 आ जाएगा। ठीक है, इसके अलावा दो सौ अस्सी में से 250 30, 300 में से 280 20, 310 में से 310, ये आपको यहां पर निकल गया। ठीक है, टोटल कॉस्ट इस तरह निकल रही है। ऐसे ही यहां आगे भी इस तरह निकाला जाता है। एक एक करके सभी लागतों पर देखकर हम टेबल निकालेंगे। आइए एक एक करके पहले लागतों को देख लेते हैं। अब बात होती है कुल स्थिर लागत से। देखिए, कुल स्थिर लागत का मतलब होता है ये एक इस प्र, इस तरह का लागत होता है जिसका उत्पादन की मात्रा से कोई संबंध नहीं होता। उत्पादन अधिक हो रहा है कि उत्पादन कम हो रहा है, इससे कोई मतलब नहीं है। वो लागत जितनी लगनी चाहिए उतनी लगती ही लगती है। आ रही बात समझ में? यानी जैसे मान लीजिए कि उत्पादन एक है, दो है, तीन है, चार है, पांच है और यहां टोटल फिक्स कॉस्ट है, तो वो अगर 10 10 10 10 10 ये लगेगी तो लगती ही रहेगी उत्पाद, और उसमें कोई चेंज नहीं आएगा। चाहे आप जीरो यूनिट करेंगे तो भी ये 10 रहेगी, क्योंकि स्थिर स्थिर साधनों पे होने वाला ये खर्चा होता है। स्थिर साधन यानी भूमि, प्लांट या मशीनरी जो बदलते नहीं है। ठीक, तो कुल स्थिर लागत से अभिप्राय उन व्ययों से है जिनको प्रत्येक स्थिति में व्यय करना पड़ता है, चाहे उत्पादन की क्रिया बंद हो जाए, चालू हो या अधिक हो, स्थिर व्यय उत्पादन की मात्रा के साथ घटता और बढ़ता नहीं है। तो जो भी आपका स्थिर व्यय है वो होता ही रहेगा। और इस कारण जो इसका वक्र बनता है वो भी बड़ा दिलचस्प बनता है। वो कैसा बनता है? एक्स अक्षांश के समानांतर, ये एक्स और ये वाई। मान लीजिए यहां पर मैं लागत ले लूं टोटल फिक्स कॉस्ट और यहां उत्पादन की इकाई ले लूं, तो चाहे उत्पादन की इकाई एक हो, दो हो, तीन हो, चार हो, पांच हो, वो जीरो, और यहां मान लीजिए दस ले लिया, लेट सपोज यहां पे, यहां पे हम टीएफसी ले रहे हैं वाई एक्सिस पे और ये 10 ले लिया, तो जीरो पे भी 10, एक पे भी 10, दो पे भी 10, तीन पे भी 10, चार पे भी 10, पांच पे भी 10, तो ये रेखा बिल्कुल सीधी रेखा हो जाएगी। ये टोटल फिक्स कॉस्ट कर्व की रेखा होती है। यानी यहां पर साफ साफ दिखाई पड़ता है कि उत्पादन की मात्रा चाहे जो हो, जो आ, स्थिर लागत होगी वो बिल्कुल एक समान होगी और जो स्थिर लागत वक्र होगा वो एक्स अक्षांश के समानांतर होगा। ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। अच्छा आगे देखते हैं, नेक्स्ट में चलते हैं। हाँ, स्थिर लागत में सामान्यतः प्रारंभिक व्यय, पूंजी पर ब्याज, प्रबंधकों का वेतन, मशीनों का ह्रास, ऋण पत्रों पर ब्याज, जो बीमा कराया है उसका प्रीमियम, ये सब तो फिक्स है ना, ये बदलेंगे नहीं, ये होगा ही होगा। तो ये सब इसी फिक्स लागत में आता है। इन्हें उपरिव्यय लागत या ओवरहेड कॉस्ट भी कहा जाता है, तो ये ध्यान रखिएगा। अगला आता है कुल परिवर्तनशील लागत। तो ऐसी लागतें, अल्पकाल में बात हो रही है ना, ऐसी लागतें जो उत्पादन की मात्रा के बढ़ने या घटने से प्रभावित होती हैं, या इन या उत्पादन तभी बढ़ेगा जब इन लागतों को बढ़ाया जाए, ये परिवर्तनशील लागतें होती हैं। ठीक, इसमें होता क्या है, जैसे मान लीजिए यहां पर इकाई दिया हुआ है, यूनिट, ठीक है, इकाई है जीरो, एक, दो, तीन, चार, और यहां टोटल फिक्स कॉस्ट है, मतलब स्थिर लागत, वो तो दस का दस बना हुआ है। ठीक, अब यहां पर क्या है, यहां पर जैसे ही टोटल वेरिएबल कॉस्ट लगेगा तो जीरो यूनिट पे भी तो जीरो लगेगा। क्यों लगेगा? क्योंकि जो कुल परिवर्तनशील लागत होती है वो परिवर्तनशील साधनों पर लगाई जाती है। जीरो यूनिट तभी हो रहा है, मतलब प्रोडक्शन की मात्रा जीरो तभी है जब कोई लेबर या कच्चा माल नहीं लगाया गया। जब नहीं लगाया गया तो व्यय भी नहीं होगा। तो यहां पर जो कुल लागत होती है वो इन दोनों को जोड़ने पर दस ही आएगी, यानी जो स्थिर लागत होगी वो दस होगी। लेकिन अब यहां पर धीरे धीरे इकाई का उत्पादन शुरू हुआ है, इसका मतलब ये दो, चार, छह, आठ कुछ ना कुछ यहां पर वेरिएबल कॉस्ट या परिवर्तनशील साधन लगाया गया होगा। और फिर यहां से फिर लागत जो है अपने आप बारह, चौदह, सोलह, अठारह बढ़नी शुरू हो जाएगी। यानी कुल लागत में जो बढ़ोतरी होती है वो भी परिवर्तनशील लागतों के कारण ही होती है, और इसका सीधा संबंध उत्पादन की मात्रा से होता है। जैसे जैसे उत्पादन की मात्रा बढ़ती है ये भी बढ़ना शुरू हो जाता है। तो ये वेरिएबल कॉस्ट होता है, ये जीरो से बढ़ता है। इसलिए अगर आप इसका कर्व खींचना चाहें, ये ये आप वाई एक्सिस, ये एक्स एक्सिस, और यहां पर आप जीरो से लेके एक, दो, तीन, चार, पांच और ये दो, चार, छह, आठ, अगर यहां मैं टोटल वेरिएबल कॉस्ट या लागत ले लूं तो ये कर्व कुछ आपको ऐसा हो जाता हुआ दिखाई पड़ेगा। ठीक है, ऊपर की तरफ जाता हुआ दिखाई पड़ेगा। देखिए जहां पर फिक्स कॉस्ट ये दस पर टिका हुआ है, मान लीजिए दस है, वो दस पे टिका हुआ है ऐसे सीधा, लेकिन वेरिएबल कॉस्ट काट के ऊपर निकल जाएगा। तो ये चीज यहां पर देखने के लिए मिलती है कि जो टोटल वेरिएबल कॉस्ट का शेप होता है वो आपको ऊपर की तरफ रेखा जाती हुई दिखाई पड़ेगी। ठीक, अब इसका मतलब क्या है, वे लागतें जो उत्पादन की मात्रा के साथ साथ प्रत्यक्ष रूप से परिवर्तित होती हैं, यानी जैसे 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 ये टेबल मैंने आपको दिखाया था ना, यहां टेबल में क्या देखा है, जैसे जैसे उत्पादन की मात्रा बढ़ रही है ये टोटल वेरिएबल कॉस्ट जो परिवर्तनशील लागत है वो बढ़ती चली जा रही है। तो यहां क्या है, यहां पर स्पष्ट रूप से है कि जो उत्पादन की मात्रा के साथ प्रत्यक्ष रूप से परिवर्तित होती रहती है, वो कुल परिवर्तनशील लागत है। शॉर्ट में इसको टीवीसी कहते हैं। ये लागतें उत्पादन की मात्रा पर निर्भर करती हैं। ये सब महत्वपूर्ण लाइन है जिसका आपको ध्यान रखना है। जो लेवल ऑफ प्रोडक्शन है उस पर ही डिपेंडेंट होती है। कुल परिवर्तनशील लागतें कच्चे माल की लागत, प्रत्यक्ष श्रम, शक्ति साधनों पर व्यय, इन सभी का योग होती हैं। मतलब जो भी आपने कच्चा माल लगाया, जो भी आपने प्रत्यक्ष लेबर लगाया, जो भी आपने शक्ति के साधन लगाए, उन सबको जोड़ने से ये लागतें निकलती हैं। यदि किसी कारणवश कारखाना बंद कर दिया जाता है तो परिवर्तनशील लागत शून्य होती है, यानी जीरो हो जाती है। ठीक है, परिवर्तनशील लागत को प्रत्यक्ष लागत या डायरेक्ट कॉस्ट भी कहा जाता है। ठीक है, अब थोड़ा सा अंतर देख लेते हैं कुल स्थिर लागत और परिवर्तनशील लागतों का संबंध देखें तो स्थिर लागत का संबंध स्थिर साधनों से होता है। स्थिर साधन मतलब उत्पादन के जो स्थिर साधन है इनसे मतलब होता है। परिवर्तनशील साधन परिवर्तनशील साधनों से मतलब होता है। उत्पादन की मात्रा देखें तो स्थिर लागतों पर उत्पादन की मात्रा का कोई प्रभाव नहीं पड़ता, परिवर्तनशील लागत पर उत्पादन की मात्रा का प्रभाव पड़ता है। शून्य लागत, उत्पादन बंद कर देने पर भी स्थिर लागत शून्य नहीं होती, ये इसकी विशेषता है। कभी भी जो स्थिर लागत है वो जीरो नहीं होगी, वो हमेशा कुछ ना कुछ बनी रहेगी। लेकिन उत्पादन अगर बंद कर दिया जाए तो परिवर्तनशील लागत जो है वो जीरो हो जाएगी। स्थिर लागत की बात करें तो उत्पादन की मात्रा में वृद्धि के साथ ये घटती जाती है। क्यों घटती जाती है? देखिए, अब यहां पर आप एक तरह से औसत की बात कर रहे हैं। इसकी प्रकृति यह है कि भाई आप जीरो लेवल का प्रोडक्शन था तो दस रुपया भर रहे थे, जब पचास लेवल करने लगे तो भी दस ही रुपया भर रहे हैं, तो प्रोडक्शन खूब बड़ा होता जा रहा है, ये लागत कम हो, छोटी होती जा रही है। परिवर्तन यह लागत प्रारंभ में भी घटती है और एक सीमा के बाद फिर बढ़ने लगती है। उत्पादन जारी रखना, अल्पकाल में एक उत्पादक स्थिर लागतों की हानि उठाकर उत्पादन जारी रख सकता है, लेकिन अल्पकाल में माल की कीमत परिवर्तनशील लागत के बराबर अवश्य मिलनी चाहिए, नहीं तो उत्पादन बंद कर दिया जाता है। तो स्थिर लागत को तो कुछ दिन आदमी झेल लेता है। जैसे मान लीजिए आपने कोई नई दुकान खोली, उस नई दुकान में बिजली का बिल है, साज सज्जा है, सब कुछ है, उसको कुछ दिन तक आप झेलते हैं कि चलो अब दुकान चल जाएगी, चल जाएगी, चल जाएगी। लेकिन जो परिवर्तनशील साधन है उतना तो आपको चाहिए पैसा। लागत की जानकारी, कुल लागत में परिवर्तनशील लागत घटा दिया जाए तो स्थिर लागत मिल जाएगी, और यहां कुल लागत में से स्थिर लागत को घटा दिया जाए तो परिवर्तनशील लागत मिल जाएगी। कैसे? जैसे देखिए सीधी सी कहानी है ना भैया, फॉर्मूला ये है कि टोटल फिक्स कॉस्ट यानी स्थिर लागत प्लस टोटल वेरिएबल कॉस्ट यानी परिवर्तनशील लागत, दोनों को जोड़ के बनती है टोटल कॉस्ट। ठीक, ये फॉर्मूला है। अब इसमें से किसी एक को निकालना है, मान लीजिए हमको केवल टीएफसी यानी कुल स्थिर लागत निकालनी है, तो हम क्या करेंगे, ये इधर जाके माइनस हो जाएगा, टोटल कॉस्ट में से कुल परिवर्तनशील लागत को माइनस कर देंगे। ठीक, या मान लीजिए कि हमको टोटल वेरिएबल कॉस्ट निकालना है यानी कि कुल परिवर्तनशील लागत निकालना है, तो इसके लिए हम क्या करेंगे, टोटल कॉस्ट में से टोटल फिक्स कॉस्ट को माइनस कर देंगे। ठीक है, तो formula number one, formula number दो, फार्मूला नंबर तीन, ये आप ध्यान रखेंगे।
ठीक है, ये इस तरह से इसका इनका संबंध रहता है। तो ये कहानी हो गई कुल स्थिर लागत की और कुल परिवर्तनशील लागत की। ठीक बात है, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। अब हम आते हैं कुल लागत में, तो इसमें तो कुछ रह ही नहीं गया। जो आपने कुल स्थिर लागत किया और कुल परिवर्तनशील लागत किया, इन दोनों को जोड़ दीजिए तो कुल लागत बन जाती है। ठीक है, तो कुल लागत से आशय व्यवसाय या उत्पाद से समस्त व्ययों या कुल लागत से आशय फर्म द्वारा उत्पादित वस्तु की मात्रा को प्राप्त करने के लिए समस्त व्ययों से होता है। जो भी टोटल आप खर्चा करते हैं उत्पादन के लिए, चाहे वो स्थिर लागत पर, स्थिर साधनों पर कर रहे हो, चाहे परिवर्तनशील साधनों पर कर रहे हैं, सारे खर्चों को मिलाया जाता है तो वो कुल लागत बनती है। इस प्रकार कुल लागत से आशय उत्पादन के विभिन्न स्तरों पर उत्पादित मात्रा को पाने के लिए किए गए कुल स्थिर व्यय और कुल परिवर्तनशील व्ययों से होता है। तो जो आप स्थिर व्यय यानी स्थिर साधनों पर व्यय करते हैं और जो आप परिवर्तनशील साधनों पर व्यय करते हैं, दोनों को मिला के कुल लागत बनता है। फॉर्मूला यहां पर क्लियरली दिया हुआ है। और यहां पर भी जाहिर सी बात है, जब दोनों को मिला के करेंगे तो फिर जाहिर सी बात है ये दोनों से ऊपर इनका कर्व रहेगा। तो अगर मान लीजिए ये टोटल फिक्स कॉस्ट है और ये टोटल वेरिएबल कॉस्ट है, तो ये टोटल कॉस्ट इसके ऊपर से ही बननी शुरू हो जाएगी। ऐसे ये टोटल कॉस्ट ऊपर चली जाएगी, ये टोटल वेरिएबल कॉस्ट हो जाएगी। तीनों कॉस्ट आप इस तरह देख सकते हैं। ठीक है, क्योंकि इन दोनों को जोड़ के ये बन रही है तो इन दोनों से हमेशा ऊपर रहेगी और ऊपर की तरफ निकलती हुई चली जाती है। ऐसा total cost, total variable cost और टोटल फिक्स कॉस्ट इसी तरह कर्व में दिखता है। इसको आप देखते हुए चल लीजिए। मैं कर्व बना के बताता हूं कि आपको ध्यान रहे दिमाग में, ताकि लॉजिक उसका समझे। ठीक है, एक बात कुल लागत के बारे में ध्यान रखिएगा। आपसे क्वेश्चन पूछा जाता है, अगर उत्पादन की इकाई शून्य हो, मान लीजिए उत्पादन की जो मात्रा है, ठीक है, मान लीजिए अगर उत्पादन शून्य हो, ठीक है, तो अगर उत्पादन जीरो है तो उस केस में फिर क्या होता है, जो कुल लागत होगी वो कितनी होगी? तो कुल लागत जो होगी वो इक्वल्स टू टीएफसी होगी। जो कुल स्थिर लागत है वही कुल लागत हो जाएगी। ठीक है, मान लीजिए उत्पादन की वैल्यू जीरो हो, यहां जीरो है और यहां पर टीएफसी दी हुई है, क्योंकि टीएफसी तो लगेगी ही लगेगी। यहां मान लीजिए इकाई है उत्पादन की, ठीक, जीरो, यहां टीएफसी है वो कुछ ना कुछ रहेगी, दो चार पांच सौ हजार जो भी रहे, पांच। कुल परिवर्तनशील लागत यहां जीरो रहेगी, तो कुल लागत क्या होगा, पांच प्लस जीरो पांच, ठीक है ना। तो इसका लॉजिक क्या बना कि इकाई अगर उत्पादन की शून्य है तो कुल लागत हमेशा कुल स्थिर लागत के बराबर होती है। ठीक बात है, इस बात का आप बिल्कुल ध्यान रखिएगा, क्योंकि कई बार जब आप टेबल भरेंगे तो वहां पर ये आपको काम आएगा। मैं जब प्रैक्टिस कराऊंगा आपको टेबल्स की तो वहां पर ये आपको जरूर चर्चा करूंगा। उसके बाद बात आती है औसत कुल लागत, एवरेज टोटल कॉस्ट, एवरेज कॉस्ट। अब ये क्या होता है? एवरेज कॉस्ट का मतलब होता है प्रति इकाई लागत। जितना आप उत्पादन या प्रोडक्शन बढ़ा रहे हैं तो पर यूनिट पर आपकी कितनी कॉस्ट आ रही है। ठीक बात है। So per unit cost is called average cost. और वहां पर सीधी सी कहानी यह है कि जो आपकी कुल लागत आई है उसको उत्पादन की मात्रा से डिवाइड कर दीजिए, यानी टोटल कॉस्ट डिवाइडेड बाई कुल उत्पादित मात्रा। तो फर्म की कुल लागत में उसकी उत्पादित मात्रा का भाग देने पर जो परिणाम प्राप्त होता है उसे औसत कुल लागत कहते हैं।
सो एवरेज टोटल कॉस्ट या average cost equals to total cost divided by quantity, यानी कुल लागत को आप मात्रा से यहां पर डिवाइड देकर करके आराम से निकाल सकते हैं। कोई उसमें प्रॉब्लम, कोई कंफ्यूजन तो नहीं है? नहीं सर, ठीक है। औसत कुल लागत जो है वो औसत स्थिर लागत और औसत परिवर्तनशील लागत का भी सम होता है, ये भी बात ठीक है। जैसे आपने कुल स्थिर लागत और कुल परिवर्तनशील लागत मिलाकर कुल लागत बना लिया था, इसी तरह अगर आप स्थिर लागत का औसत निकाल लें और परिवर्तनशील लागत का औसत निकाल लें तो दोनों को जोड़ के आप औसत लागत निकाल सकते हैं। समझ में आ रहा है? जैसे हमने देखा था कि एक टीएफसी है तो इस टीएफसी का भी एएफसी निकलेगा, आगे चर्चा करेंगे, एवरेज निकलेगा। ऐसे ही टोटल वेरिएबल कॉस्ट है तो इसका भी एक एवरेज वेरिएबल कॉस्ट निकलेगा। तो अगर आप टीएफसी प्लस टीवीसी कर दें तो टोटल कॉस्ट हो जाएगा और एएफसी प्लस एवरेज एवीसी कर दें तो एवरेज कॉस्ट हो जाएगा। यानी अगर आप कुल और कुल का जोड़ करें, कुल परिवर्तनशील लागत और कुल स्थिर लागत, तो कुल लागत निकलती है। इसी तरह औसत स्थिर लागत और औसत परिवर्तनशील लागत को जोड़ दे तो औसत लागत निकलती है। यहां पर यही फॉर्मूला बताया गया है। तो औसत कुल लागत वक्र की प्रकृति औसत स्थिर लागत वक्र और औसत परिवर्तनशील लागत वक्र के व्यवहार पर निर्भर करती है। बिल्कुल ठीक बात है। एवरेज कॉस्ट जो है वो हमेशा आपको इस प्रकार दिखाई देगा, यू आकार का दिखाई देगा, आप इसको नोट कर लीजिए, ठीक है। औसत कुल लागत वक्र भी प्रारंभ में तेजी से गिरता है और जब उत्पादन और अधिक बढ़ाया जाता है तो नीचे से ऊपर जाता है और अंग्रेजी का अक्षर यू के बराबर हो जाता है। मतलब यहां पर यह है कि शुरू में क्या होता है कि जितना आप उत्पादन में उत्पादन में वृद्धि करते हैं, परिवर्तनशील साधनों को लगाते हैं, तो उत्पादन की लागत नीचे आती है। यहां बढ़ते प्रतिफल का नियम प्राप्त हो रहा होता है। फिर धीरे धीरे घटते प्रतिफल, स्थिर प्रतिफल का नियम आ रहा है थोड़ी देर, फिर घटते प्रतिफल के नियम के कारण लागत ऊपर चलती जाएगी। घटता प्रतिफल मतलब कॉस्ट ज्यादा आ रही है, इसलिए औसत लागत वक्र या एवरेज कॉस्ट जो वक्र होती है वो हमेशा नीचे की तरफ होती है। यहीं पर जो औसत स्थिर लागत है, इसके आगे मैं चर्चा करूंगा, जो एएफसी है वो नीचे की तरफ आती है, ऐसा एवरेज फिक्स कॉस्ट कुछ इस तरह रहती है। वो इसलिए रहती है क्योंकि देखो वो तो फिक्स है, टोटल तो उसका फिक्स है, प्रोडक्शन का यूनिट बढ़ता जा रहा है, तो जितना प्रोडक्शन बढ़ेगा जो पर यूनिट पे स्थिर लागत है वो घटती जाएगी ना। जैसे मान लीजिए मैं आपसे ये बोलूं कि इस कमरे का किराया पांच हजार रुपए है, ये फिक्स कॉस्ट हो गया, ठीक। अब एक चीज बताइए कि जब मैं एक यूनिट का प्रोडक्शन करूंगा तब भी ये पांच हजार लग रही है, और जब मैं पांच हजार प्रोडक्शन करने लगूंगा तब भी ये पांच हजार लगेगी। इसका मतलब कि इसकी जो पर यूनिट की लागत है वो धीरे धीरे कम आ रही है। आगे बात समझ में, यानी जितना ज्यादा आप प्रोडक्शन करेंगे इसका जो लागत है वो कम लगने लगेगा। लगेगी ये पांच हजार ही, लेकिन हर यूनिट पे जो इसका खर्चा आ रहा है वो क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा। इसलिए जो औसत स्थिर लागत है, एवरेज फिक्स कॉस्ट कर्व है, वो हमेशा नीचे की तरफ आती है और औसत लागत वक्र यू आकार की होती है, because it in first stage it tends down then again it's goes upward. तो ये इसकी कहानी रहती है, इसको आप जरूर समझिएगा। खैर अभी आप औसत लागत समझिए, औसत स्थिर लागत को मैं इसके बाद वाले में आपको जरूर डिस्कस करूंगा, ठीक है। तो औसत लागत वक्र कैसा होगा मेरे साथ बताइए, तो यू आकार का होता है, इट इज यू शेप, ठीक बात। अच्छा आगे चलते हैं।
अब अल्पकाल में, अब अल्पकाल में परिवर्तनशील अनुपात का नियम लागत होता है, लागू होता है, इसीलिए शुरू में बढ़ते प्रतिफल के कारण लागत घटती है। औसत लागत के यू आकार होने का कारण बताया जा रहा है, ठीक है। तो क्या होता है, बढ़ते प्रतिफल के कारण लागत घटती है, फिर स्थिर प्रतिफल की दशा में लागत थोड़ी देर स्थिर रहती है और अंत में वो क्या हो गई, घट जाएगी। तो लागत स्थिर नहीं रहेगी, लागत तो ऊपर चली जाएगी, वो रुकेगी यहां थोड़ी देर के लिए, फिर ऊपर जाने लगेगी, इसलिए यू आकार का है। तो इसी कारण उत्पादन का आकार बढ़ने पर लागत पहले घट जाती है, फिर स्थिर रहती है, फिर ऊपर जाती है, और इसीलिए वो यू आकृति की होती है। ठीक है, कोई डाउट नहीं है। चलिए अब आते हैं औसत स्थिर लागत। औसत स्थिर लागत क्या है? मान लीजिए उत्पादन की इकाई है एक, ठीक, आपकी टोटल कॉस्ट है दस, और मैं बोलूं औसत एवरेज फिक्स कॉस्ट कितनी होगी, तो दस बटा एक कर दीजिए, दस आ जाएगी। ये मान लीजिए है कि पंद्रह, ये है दो, तो पंद्रह बटा दो सेवन पॉइंट फाइव आ जाएगी। जब भी किसी चीज का औसत पूछता है तो उसके टोटल को क्या कर दीजिए, ये टोटल कॉस्ट नहीं, total fix cost, total fix cost, ये तो दस ही रहेगी ना, सॉरी, ये टोटल फिक्स कॉस्ट दस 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 ऐसे रहेगी। अब एवरेज फिक्स फिक्स कॉस्ट क्या होगी, ten divided by one ten, ten divided by two five, ten divided by three three point three. तो अब औसत स्थिर लागत देखिए घटती जा रही है। औसत कुल, कुल स्थिर लागत तो बराबर रहेगी, लेकिन औसत स्थिर लागत उत्पादन के साथ घटती जाएगी। तो कुल स्थिर लागत को फर्म की कुल उत्पादन मात्रा से भाग दिए जाने पर जो प्राप्त होती है, इसे हम औसत स्थिर लागत कहते हैं। इसे प्रति इकाई स्थिर लागत भी कहा जाता है, यह भी याद रखिएगा, पर यूनिट फिक्स कॉस्ट। ठीक बात है, कुल लागत डिवाइडेड बाई कुल उत्पादित मात्रा, नहीं कुल लागत नहीं, कुल स्थिर लागत कर लीजिए इसको, ठीक है, इसको कुल स्थिर लागत डिवाइडेड बाई कुल उत्पादित मात्रा, तो टीएफसी डिवाइडेड बाई क्यू, यहां पर आपको एएफसी मिल जाएगा। और इसका अगर आप ग्राफ खींचना चाहें, ठीक है, तो ग्राफ कैसे मिल जाएगा आपको, ये कुछ इस तरह का ग्राफ मिलेगा, ठीक है। एवरेज फिक्स कॉस्ट कर्व का ग्राफ इस तरह मिलेगा, क्योंकि उत्पादन की मात्रा के साथ घटता हुआ चला जाएगा। अब देखिए औसत स्थिर लागत की इस विशेषता के कारण इसका वक्र बाएं से दाएं की ओर नीचे गिरता हुआ होता है, बता ही दिया मैंने आपको अभी, ये हमेशा गिरता जाएगा तो बाएं से दाएं की ओर आएगा। और औसत स्थिर वक्र आरंभ में बहुत तेजी से गिरता है, लेकिन फिर वो एक्स अक्षांश के समानांतर हो जाता है, तो इस तरह आपको दिखाई पड़ेगा, ठीक है। वो कुछ ऐसे गिरता हुआ आएगा, फिर एक्स अक्षांश के समानांतर हो जाएगा, जो बहुत इंपॉर्टेंट है। हाँ, ये वाई और एक्स अक्ष को कभी पूरा टच नहीं करेगा। क्यों नहीं टच करेगा? क्योंकि इसका लॉजिक है ना, इसका लॉजिक ये है कि जैसे ये एक्स है और वाई है, एएफसी कर्व ऐसे आएगा ऐसे जाएगा, क्योंकि ये कभी जीरो नहीं होगा। जीरो होता तब इसको टच करता ना, ना इधर जीरो होगा ना इधर जीरो होगा, इतना एल नहीं होता, थोड़ा सा ऐसे, हाँ तो ऐसे रहेगा, लेकिन कभी एक्स और वाई को टच नहीं करेगा, और इसलिए इसको अतिपरवलय या रेक्टेंगुलर हाइपरबोला भी कहते हैं। मैं फिर से एक बार सारे ग्राफ रिवाइज करूंगा आपको, तो जल्दी बताइए। टोटल फिक्स कॉस्ट ऐसा बनेगा, टोटल वेरिएबल कॉस्ट ऐसा बनेगा, टोटल कॉस्ट दोनों से ऊपर कुछ ऐसा बनेगा, एवरेज कॉस्ट कुछ यू आकार का बनेगा, और एवरेज फिक्स कॉस्ट कुछ एएफसी ऐसा बनता हुआ दिखाई पड़ेगा। तो ये सारी चीजें बिल्कुल ध्यान रखिएगा, बिल्कुल इसमें कोई कंफ्यूजन या डाउट नहीं होनी चाहिए। टेबल आप बनाएंगे तो फिर और क्लियर हो जाएगा।
अब बात करते हैं औसत परिवर्तनशील लागत, यानी कुल परिवर्तनशील लागत को यहां पर परिवर्तनशील आपको लिखना पड़ेगा, ठीक है। कुल परिवर्तनशील लागत को फर्म के कुल उत्पादन की इकाई से भाग देने से जो परिणाम मिलता है इसे औसत परिवर्तनशील लागत कहा जाता है। तो कुल परिवर्तनशील लागत डिवाइडेड बाई कुल उत्पादित मात्रा, यानी टीवीसी डिवाइडेड बाई क्वांटिटी, यहां पर कुल परिवर्तनशील लागत आपको मिल जाएगी। उत्पादन में वृद्धि के साथ साथ औसत परिवर्तनशील लागत प्रारंभ में एक निश्चित बिंदु तक गिरती है, लेकिन उस बिंदु के बाद फिर बढ़ना शुरू हो जाती है। तो एवीसी भी क्या हो जाएगी, ये भी ऐसे जाके ऐसे जा, जाना शुरू हो जाएगी, लेकिन ये एवरेज कॉस्ट के नीचे रहेगी, क्योंकि औसत लागत जो है वो औसत स्थिर लागत और औसत परिवर्तनशील लागत दोनों को मिला के बनती है ना। तो ये एवरेज फिक्स कॉस्ट वाला कर्व हो जाएगा, ये एवरेज वेरिएबल कॉस्ट वाला हो जाएगा, दोनों को जोड़ के एवरेज कॉस्ट बनती है। लेकिन जो औसत लागत वक्र होती है, सॉरी औसत परिवर्तनशील लागत वक्र होती है, वो वो भी आपको कुछ इसी प्रकार की दिखाई पड़ेगी। तो उत्पादन में वृद्धि के साथ साथ औसत परिवर्तनशील लागत निश्चित बिंदु तक गिरती है, फिर बढ़ती है। और ये क्यों होता है? परिवर्तनशील अनुपातों के नियम के कारण होता है कि पहले उत्पादन की इकाइयां बढ़ाने पर या परिवर्तनशील साधनों की मात्राओं को बढ़ाने से सबसे पहले हमें लागत कम होती है, उत्पादन बढ़ता है, फिर लागत बढ़नी शुरू हो जाती है। तो ये टीवीसी की एवी एवरेज वेरिएबल कॉस्ट की कहानी है। अतः प्रारंभ में औसत परिवर्तनशील लागत वक्र गिरता है, क्योंकि ऐसी दशा में उत्पत्ति के वृद्धि का नियम लागू होता है। मतलब ये जो कहानी है तो यहां से यहां तक उत्पत्ति के वृद्धि का नियम है, बढ़ते प्रतिफल का नियम होता है। एक बिंदु के बाद उत्पत्ति का ह्रास नियम लागू होने लगता है और वो तीव्र गति से फिर ऊपर बढ़नी शुरू हो जाती है। इन्हीं विशेषताओं के कारण ये भी क्या होती है, ये भी यू वक्र की होती है। तो अगर मैं यहां पर क्लासिफाई करूं कि यू वक्र की रेखाएं कौन कौन सी होंगी, ठीक है, यू आकार की, तो यू आकार में कौन कौन सी रेखाएं होंगी? एक तो होगा एवरेज कॉस्ट, जिसको बोलते हैं औसत लागत, ठीक। दूसरा हमने क्या पाया, एवरेज वेरिएबल कॉस्ट, औसत परिवर्तनशील लागत, जिसको क्या बोलते हैं, औसत। ये क्वेश्चन पूछा जाता है, ध्यान रखिए कौन कौन से यू आकार के हैं, औसत परिवर्तनशील लागत, ठीक। और लास्ट में अभी एक और वक्र देखेंगे हम, मार्जिनल कॉस्ट, जिसको बोलते हैं सीमांत लागत, सीमांत लागत। दोनों का, तीनों का लॉजिक है ना, लॉजिक इसलिए है, देखिए जो औसत लागत है ये कुल लागत का औसत है, कुल लागत बढ़ती ही है कुल परिवर्तनशील लागत की वजह से, तो परिवर्तनशील लागत में ही चेंज होता है उस तरह से, इसलिए औसत लागत अगर यू की होगी तो औसत परिवर्तनशील भी यू की होगी। और क्योंकि सीमांत लागत का मतलब ये होता है कि कुल लागत में कितना चेंज हुआ, वो चेंज इसी परिवर्तनशील साधन की वजह से है, इसलिए वो भी यू आकार की हो जाती है। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट टर्मिनोलॉजीज हैं जिसको आप बिल्कुल ध्यान में रखेंगे, ठीक है। तो ये हमारा था औसत परिवर्तनशील लागत, ठीक है, ये भी देख लिया हमने।
अब अगर हम औसत स्थिर लागत, औसत परिवर्तनशील लागत और औसत लागत को दिखाना चाहें तो आप इसको बहुत आसानी से दिखा सकते हैं। ये क्या है? औसत परिवर्तनशील लागत एवीसी, ठीक है। इसके अलावा ये क्या है? एएफसी, ठीक है। और आप क्या दिखाना चाहेंगे? एवरेज कॉस्ट कर्व, ये एवरेज कॉस्ट कर्व है, इस तरह दिखा सकते हैं। औसत लागत वक्र औसत परिवर्तनशील लागत से सदैव ऊपर रहता है, देख लीजिए ये औसत लागत वक्र क्या है? औसत परिवर्तनशील साधन से हमेशा ऊपर रहेगा, क्योंकि इन दोनों को जोड़ के ही औसत लागत निकला है। जैसे टोटल फिक्स कॉस्ट और टोटल वेरिएबल कॉस्ट को जोड़ के टोटल कॉस्ट निकलता है, इसी तरह औसत वेरिएबल कॉस्ट और औसत फिक्स कॉस्ट को जोड़ के औसत लागत निकलेगी। ठीक बात है, क्योंकि औसत लागत और औसत परिवर्तनशील लागत का योग ही औसत लागत बनती है। जैसे जैसे उत्पादन की मात्रा में वृद्धि होगी, औसत लागत और औसत परिवर्तनशील लागत में दूरी कम होती जाएगी। मतलब अगर इसको थोड़ा सा ऐसा बना लीजिए, ये ऐसे करके ऐसे, हाँ, तो जैसे जैसे उत्पादन की मात्रा बढ़ेगी तो औसत लागत और औसत परिवर्तनशील लागत के बीच की दूरी कम हो जाएगी, लेकिन एक दूसरे को कभी काटेंगे नहीं। तो तीन रेखाएं हैं, एक औसत पर, एक औसत स्थिर लागत, औसत वेरिएबल कॉस्ट और औसत लागत। तो ये भी एक इंपॉर्टेंट रिलेशन है। जैसे जैसे उत्पादन की मात्रा बढ़ेगी औसत स्थिर लागत में कमी आएगी, ये देखिए कमी आ रही है, और कुल लागत वक्र से उसकी दूरी घट जाएगी और कुल औसत स्थिर लागत शून्य कभी नहीं होगी, ये भी ध्यान रखिए, ये जीरो कभी नहीं होती है, ये बिल्कुल आप कंफर्म रख लीजिएगा, ठीक है। अब लास्ट में आते हैं सीमांत लागत, जिसको बोलते हैं मार्जिनल कॉस्ट कर्व। इसका मतलब यह है कि जैसे जैसे आप उत्पादन की मात्रा बढ़ा रहे हैं, जैसे जैसे परिवर्तनशील साधन बढ़ा रहे हैं, तो कुल लागत में जो परिवर्तन आ रहा है वो सीमांत लागत है। अभी हमने टेबल में देखा ही था। तो उत्पादन की एक अतिरिक्त इकाई, सीमांत के साथ तो अतिरिक्त या एडिशनल वर्ड जुड़ा होता है, उत्पादन की एक अतिरिक्त इकाई उत्पादित करने से कुल लागत में जो वृद्धि होती है उसे सीमांत लागत कहते हैं। ठीक बात है। जैसे मान लीजिए मैंने यहां पर एक, दो, तीन, चार, पांच का प्रोडक्शन किया, ये मेरा टोटल प्रोडक्शन है दस, अट्ठारह, छब्बीस, तीस, चालीस। तो यहां क्या हो गया, मार्जिनल प्रोडक्शन क्या है, पहले दस का तो दस हो जाएगा, फिर दस और अट्ठारह में आठ का अंतर, अट्ठारह और छब्बीस में कितने का अंतर है, ये भी आठ का ही है क्या, हाँ होता नहीं, मैंने हाइपोथेटिकल ले लिया, छब्बीस और तीस में चार, ये दस, तो ये जो भी बीच का गैप है ये सीमांत, अच्छा ये मैंने प्रोडक्शन ले लिया क्या, सॉरी कॉस्ट की बात हो रही है, टोटल कॉस्ट और मार्जिनल कॉस्ट, टीसी और एमसी, ठीक है। तो ये इस तरह से आप ले सकते हैं। सूत्र में कुल लागत में परिवर्तन डिवाइडेड बाय उत्पादन की मात्रा में इकाई जो अतिरिक्त परिवर्तन है, तो delta total cost divided by delta labour, जो आपने परिवर्तनशील साधन बदले हैं उसमें कितना चेंज हुआ है और टोटल कॉस्ट में कितना चेंज हुआ है, इससे निकाल सकते हैं। या सबसे आसान फॉर्मूला होता है marginal cost equals to TCN minus TCN minus one. मतलब क्या, मैंने समझाया था आपको। जैसे मान लीजिए यहां पर एक, दो, तीन, चार, कुल टोटल कॉस्ट है दस, अट्ठारह, पच्चीस, तीस, और मान लीजिए मुझे सीमांत ये दस का दस है, ये अब यहां निकालना है मैंने सीमांत सीमांत लागत, मार्जिनल कॉस्ट। तो जहां निकालना है ये हो गया टीसीएन, ये वाला टीसी हो गया एन और इसके ऊपर वाला हो गया एन माइनस वन। तो एन में से एन माइनस वन को माइनस करना है, यानी अठारह में से दस को आठ करना है। फिर ये हो जाएगा, अब यहां पर निकालना है तो ये हो जाएगा एन, ये हो जाएगा एन माइनस वन, तो एन में से एन माइनस वन, पच्चीस में से अठारह, सात। फिर अब यहां पर क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा एन माइनस वन, ये हो जाएगा एन, तो तीस में से पच्चीस, पांच, ऐसे निकाला जाता है। ठीक है, तो ये बहुत सिंपल तरीके हैं जिससे आप निकाल सकते हैं। और सीमांत लागत वक्र का जो शेप है वो भी यू आकार का होता है, इसको आप नोट कर लीजिएगा मार्जिनल कॉस्ट कर्व को। तो प्रोफेसर फर्गुसन ने सीमांत लागत को परिभाषित करते हुए कहा कि उत्पादन में एक इकाई की वृद्धि करने से जो कुल लागत में वृद्धि होती है ये सीमांत लागत कहलाती है। ठीक है, कोई डाउट, कोई समस्या हो तो बताते हुए चलिएगा। इसकी क्या विशेषताएं हैं? ये पूर्णतः स्वतंत्र होती है स्थिर लागत से, क्योंकि स्थिर लागत से इसका कोई मतलब नहीं होता। स्थिर लागत तो कुल लागत में कोई चेंज लाएगा ही नहीं, लागत में तो चेंज परिवर्तनशील लागत लगाती है। सीमांत लागत परिवर्तनशील लागत में परिवर्तन के कारण उत्पन्न होती है। सीमांत लागत वक्र भी परिवर्तनशील अनुपातों के नियम के कारण यू आकार का होता है। जिस भी वक्र का सवाल आपसे पूछा जाए क्यों यू आकार का यह वक्र है, कौन कौन सा यू आकार का वक्र है, एसी और एवीसी और मार्जिनल कॉस्ट, ये तीनों यू आकार के इसलिए हैं क्योंकि इसमें परिवर्तनशील अनुपातों का नियम लागू हो रहा है। इसको डिटेल में जानना है तो Previous videos में मैंने बताया है कि परिवर्तनशील अनुपातों का नियम क्या है, जहां शुरू में लागत घटती है फिर बढ़ने लगती है। सीमांत लागत कुल लागत में परिवर्तन की दर को बढ़ाती है। ठीक बात, ये तो हमने गैप देख ही लिया है। अब देखिए भाई, ये हमारे सामने थे कुल मिला के सारी लागतें। अच्छा, मैं लास्ट में एक और last but not the least मैं कर ही लेता हूं, एक बार आप जरूर सारे लागतों के वक्र को देख लीजिए। ठीक, बोलिए मेरे साथ, total total fix cost TFC ऐसा बनता है, कोई दिक्कत? टोटल वेरिएबल कॉस्ट जीरो शुरू हो जाएगी, ऐसे जाएगी। टोटल फिक्स कॉस्ट, टोटल कॉस्ट ये भी कुछ ऐसे जाएगी, ये भी थोड़ा मैंने ठीक, ये मान लीजिए ऐसे ऐसे जाती है, ये यहाँ ये टोटल कॉस्ट ऐसे चली गई, ये तीन कॉस्ट ऐसे बन गई, इसमें कोई डाउट तो नहीं है, समझ में आ गया। बाकी के कॉस्ट को देख लीजिए, तीनों का औसत, ये होता है औसत स्थिर लागत एएफसी, ये होती है आ, औसत वेरिएबल कॉस्ट यानी एवीसी, और ये होती है एवरेज कॉस्ट यानी एवरेज कॉस्ट। ये तीनों कॉस्ट इस तरह बनती है। इसके बाद क्या रह गया, सीमांत लागत मार्जिनल कॉस्ट, वो कैसे बनती है, ये भी ऐसे बनती है। ठीक, सारे कर्व के शेप आपको पता चल गया ना, कोई डाउट तो नहीं है इसमें। टेबल कैसे क्रिएट करना है, टेबल प्रैक्टिस में अलग से कराऊंगा, बाकी कैसे निकाली गई थी वैल्यू मैंने आपको दिखाई दी थी, फॉर्मूले सारे आपको बताई दिए। तो ये परिवर्तनशील या अल्पकालीन समय में जो लागतें लगती हैं सात प्रकार की, उनकी चर्चा मैंने की है। बहुत जरूरी और इंपॉर्टेंट टॉपिक था। इसमें किसी पॉइंट पर कोई डाउट हो तो कमेंट बॉक्स में लिख दीजिएगा और शेयर जरूर करिएगा। एक बात का ध्यान रखिएगा कि मैग्नेट ब्रेन्स एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जहां आप इसकी वेबसाइट, इसके एप्लीकेशन और इसके यूट्यूब के माध्यम से बिल्कुल निःशुल्क शिक्षा पा सकते हैं। इन सभी courses, CBSE English medium, NTSE olympiad, spoken English, Hindi medium, UP board, Bihar board, ठीक है। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में बुक्स, ई बुक्स और नोट्स, इनके भी लिंक दिए हुए हैं जहां से आप नोट्स मंगा के भी पढ़ सकते हैं। जो हमारा सोशल मीडिया हैंडल्स है, ट्विटर, टेलीग्राम, इंस्टाग्राम, फेसबुक, इसको तुरंत फॉलो कर लीजिए ताकि सभी नए अपडेट्स आप तक पहुंच जाएं। और लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना तो बिल्कुल नहीं भूलिएगा। इसी चैप्टर के एक और इंपॉर्टेंट टॉपिक के साथ मिलते हैं अगली वीडियो में। तब तक टेक केयर, बाय बाय।